Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आज के video में मैं आपके लिए आयु संबंधित पूरा चैप्टर लेकर के आया हूं। पूरा चैप्टर आज आपका फिनिश हो जाएगा आयु संबंधित। आज इस video को पूरा देख लीजिए। आयु संबंधित के लिए आपको कोई दूसरा video नहीं देखना पड़ेगा, इस video को देख लीजिए पूरा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, अजय तथा विजय की वर्तमान आयु का अनुपात नौ अनुपात दस है। करते कैसे हैं सवालों को, मैं आपको सभी प्रश्न एक ही ट्रिक से करना बताऊंगा। और देखिए आयु संबंधित में होता क्या, या तो अनुपात पे आधारित प्रश्न आते हैं, योग पे आधारित आते हैं, अंतर पे आधारित आते हैं, सब कुछ इसी video में आप सीख जाओगे। चलिए अब यहां पे हमारे पास इनकी जो वर्तमान आयु का अनुपात है अजय और विजय, यहां पे मैं लिख लेता हूं, ठीक है। ये हो गया दोस्तों आपका अजय और ये हो गया विजय। इनकी वर्तमान, वर्तमान यानी कि प्रेजेंट, प्रेजेंट की आयु का अनुपात है नौ अनुपात दस, ठीक है। चार वर्ष बाद, अब यही चीज इंपॉर्टेंट है, जब बाद बोलेगा ना बाद, तो प्रेजेंट से, वर्तमान से नीचे की तरफ आपको आना है। चार वर्ष बाद बोला ना तो चार वर्ष नीचे आ जाइए, ठीक है। चार वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात ग्यारह अनुपाते ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह अनुपाते बारह हो जाएगा। प्रेजेंट से चार वर्ष के बाद में ग्यारह अनुपाते बारह हो जाएगा। अजय की वर्तमान आयु कितनी है? अजय की वर्तमान आयु पूछ रहा है कितनी है। तो इसी प्रश्न को कैसे करना है देखिए, ध्यान देना। पहले तो आपको नीचे वाले अनुपातों का अंतर कर लेना है, तो ग्यारह और बारह का अंतर आएगा एक, ठीक है। फिर आपको करना है ये क्रॉस मल्टीप्लाई, बारह निम्मा एक सौ आठ, ग्यारह का करेंगे दस से तो एक सौ दस, बारह निम्मा एक सौ आठ हो जाएगा। देखो एक सौ आठ, ग्यारह का दस से करो तो एक सौ दस। अब इन दोनों का अंतर कीजिए, एक सौ आठ एक सौ दस का अंतर दो आएगा, नीचे लिख दीजिए और गुना कर देना है जो समय है चार वर्ष बाद का, चार से गुना कर देना है। तो दो से मैं कटाऊंगा चार को, दो बार में कटेगा, दो एक कम दो, दो निकल के आया, ठीक है, दो निकल के आया। अब आपसे पूछा है अजय की वर्तमान आयु कितनी है, तो आप लोग क्या करोगे, अजय की वर्तमान आयु का जो अनुपात है नौ, इससे मल्टीप्लाई कर दोगे, लेकिन इससे नहीं करना। इससे मल्टीप्लाई करने पे कभी कभी आंसर सही आ सकता है, लेकिन हमेशा सही नहीं आएगा, ठीक है। इसका जो दूसरा अनुपात है, अजय का वर्तमान आयु पता करनी है ना, अजय की वर्तमान आयु, तो अजय का चार वर्ष बाद का जो अनुपात है इससे मल्टीप्लाई करो, तो दो का मल्टीप्लाई मैं ग्यारह से करूंगा तो कितना हो जाएगा बाईस, यानी कि अजय की चार वर्ष बाद उम्र कितनी है, बाईस है। तो मैं वर्तमान में आने के लिए चार वर्ष पीछे जाऊंगा, तो बाईस में से चार पीछे जाऊंगा तो अजय की उम्र कितनी हो जाएगी, अट्ठारह वर्ष हो जाएगी यहां पे, ठीक है, अट्ठारह वर्ष। अगर मैं डायरेक्ट इस दो का मल्टीप्लाई अजय के वर्तमान के रेशियो से कर देता तो दोनों में अठारह आंसर आ जाता, मुझे पता है आंसर आ जाता, लेकिन हमेशा सही नहीं आएगा। हमेशा सही कैसे आएगा, उसका जो दूसरा अनुपात है ना उससे मल्टीप्लाई करिए। अगर वर्तमान की आयु पूछी है तो वर्तमान वाले से मल्टीप्लाई मत करो, बाद की आयु पूछी है तो बाद वाले से मल्टीप्लाई मत करो, ठीक है ना, उसका जो दूसरा है उससे करना है। तो यहां पे अजय की वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी, अट्ठारह वर्ष, पहला ऑप्शन सही जवाब है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, दस वर्ष पहले ए तथा बी की आयु का अनुपात तीन अनुपात पाँच था, दस वर्ष पहले। तो मैं सबसे पहले तो प्रेजेंट ले लेता हूँ। प्रेजेंट में ए और बी दो व्यक्ति हैं। प्रेजेंट से दस वर्ष पहले तो मैं दस वर्ष ऊपर चला जाऊँगा, बाद के लिए प्रेजेंट से नीचे और पहले के लिए ऊपर, ठीक है। तो प्रेजेंट से दस वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात तीन अनुपात पाँच था, तीन अनुपात पाँच था दस वर्ष पहले। इनकी वर्तमान आयु का अनुपात दो अनुपात तीन है, वर्तमान आयु का अनुपात दो अनुपात तीन है। तो इनकी आयु है, इनकी आयु पूछ रहा है, है थी पूछता ना थी तो पहले की थी, है का मतलब वर्तमान की पूछ रहा है क्या है। तो मैंने आपको तरीका बताया है, नीचे वाले दोनों रेशियो का अंतर तो दो और तीन का अंतर एक आ जाएगा। फिर क्रॉस मल्टीप्लाई मैंने आपको बताया तीन त्रिक का नौ और दो पंजे दस, दोनों का अंतर भी एक आ जाएगा। और जो दिया गया समय है इससे आप क्या करोगे मल्टीप्लाई, तो दस, एक से दस को कटाओ दस बार में, दस से कम दस, दस निकल के आ गया। इनकी आयु है मतलब वर्तमान की आयु पूछ रहा है ना, तो हमें वर्तमान वाले से मल्टीप्लाई नहीं करना, बिल्कुल वर्तमान वाले से बिल्कुल मल्टीप्लाई नहीं करना, ठीक है। पास्ट वाले से करेंगे जो इसका दूसरा दिया गया है, तो दस का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे तो तीस हो जाएगा और दस का मल्टीप्लाई पांच से करेंगे तो पचास हो जाएगा। ये प्रेजेंट से दस वर्ष पहले की आयु निकल के आ गई ए और बी की, लेकिन हमें तो प्रेजेंट की पता करनी है, दस वर्ष पहले की है ना, तो इसमें दस वर्ष जोड़ के मैं प्रेजेंट में आ जाऊंगा, तो तीस में दस जोड़ के प्रेजेंट में आ जाऊंगा, चालीस हो जाएगी। और बी की आयु पचास है दस वर्ष पहले, पचास जोड़ दस जोड़ के प्रेजेंट में आ जाऊंगा तो पचास है तो दस जोड़ के प्रेजेंट में आ जाऊंगा तो साठ हो जाएगी। तो इनकी जो आयु है वो चालीस वर्ष और साठ वर्ष है, जो कि डी ऑप्शन में दिया गया है। चलिए अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, अब जो मैं प्रश्न बता रहा हूं ये योग पर आधारित है। राम और श्याम की आयु का अनुपात पांच अनुपात चार है। राम और श्याम इनकी जो आयु का अनुपात है वो पांच अनुपात चार है तथा इनकी आयु का योग इक्यासी साल है। जो योग दिया गया है ना वो दिया गया है इक्यासी साल। तो राम की वर्तमान आयु कितनी है? अब आपको अच्छे से पता है जब आपके पास योग है तो आप अनुपात का भी योग करोगे, तो पांच और चार नौ, इस योग में अनुपात के योग से डिवाइड कर दो, नौ नौ इक्यासी, नौ बार में जाएगा। तो राम की वर्तमान आयु क्या है भाई? राम का रेशियो क्या है? राम का रेशियो पांच है, तो नौ का मतलब पांच से कर दो, पैंतालीस हो जाएगी। राम की आयु क्या हो जाएगी? पैंतालीस वर्ष। श्याम की पूछे तो नौ का मतलब चार से कर दो, नौ चौके छत्तीस वर्ष, दोनों को जोड़ोगे तो योग इक्यासी साल हो जाएगा। कर लिया ना? आपका सही जवाब क्या है? राम की आयु पूछी थी पैंतालीस है, ये आपका सही जवाब है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति तथा उसके पुत्र की आयु का योग सौ वर्ष है। एक व्यक्ति यानी कि एक व्यक्ति मतलब एक फादर और दूसरा है उसका पुत्र यानी कि उसका सन, है ना? एक व्यक्ति तथा उसके पुत्र की आयु का योग सौ साल है। योग दिया गया है हमें सौ वर्ष का, ठीक है, ये कहा गया है अभी तक। पाँच वर्ष पहले इनकी आयु का अनुपात दो अनुपात एक था, पाँच वर्ष पहले। अगर हम ये प्रेजेंट में हैं तो यहाँ से पाँच वर्ष पहले क्या दिया गया है? दो अनुपात एक। कब का? प्रेजेंट से पाँच वर्ष पहले का। पहले के लिए मैंने बताया ऊपर जाते हैं। एक था दस वर्ष, दस वर्ष पिता तथा पुत्र की आयु का अनुपात क्या होगा? दस वर्ष बाद बोला है, सॉरी यहाँ पे लिखना भूल गए, दस वर्ष बाद लिखना भूल गए, बोला है दस वर्ष बाद पिता तथा पुत्र की आयु का अनुपात कितना होगा? दस वर्ष बाद। तो इस प्रेजेंट से दस वर्ष बाद का पूछा है उसने, ठीक है, इनका अनुपात क्या होगा। अब यहाँ पे इस प्रश्न को कैसे किया जाएगा देखिएगा। उसने बोला है एक व्यक्ति तथा उसके पुत्र की आयु का योग सौ वर्ष है, तो ये जो सौ वर्ष है ये कब है? ये वर्तमान में है, वर्तमान में है, सौ वर्ष है। अगर वो कहता सौ वर्ष था तो पहले था, है का मतलब प्रेजेंट में है सौ वर्ष। अब प्रेजेंट से, प्रेजेंट से पाँच वर्ष पहले का अनुपात ये है, तो पाँच वर्ष पहले जाएँगे तो जो फादर है उसकी आयु भी पाँच वर्ष कम होगी और जो उसका पुत्र है उसकी आयु भी पाँच वर्ष कम होगी। जब वर्तमान से प्रेजेंट से पाँच वर्ष पहले जाएँगे तो दोनों की आयु पांच पांच वर्ष कम हो जाएगी, तो टोटल दस वर्ष कम हो जाएगी, सौ में से तो नब्बे बचेगी। यानी कि वर्तमान से पाँच वर्ष पहले इनकी जो आयु का योग था ना वो यहाँ पे नब्बे वर्ष था, पाँच वर्ष पहले नब्बे था। अब यहाँ पे योग नब्बे है तो अनुपात का भी योग कर लो, दो और एक तीन, तो इस योग में अनुपात के योग से डिवाइड कर दो, तीस बार में जाएगा। तीस का मल्टीप्लाई अगर मैं दो से करूँगा, तीस का मल्टीप्लाई अगर मैं दो से करूँगा तो साठ और तीस से कम तीस, ठीक है। ये कब निकल के आया? प्रेजेंट से पाँच वर्ष पहले का। हमसे पूछा है प्रेजेंट से दस वर्ष बाद का। अब यहाँ पे फादर और सन की जो आयु है वो पाँच वर्ष पहले साठ वर्ष और तीस वर्ष है। अब फादर की आयु को देखो मैं वर्तमान में लाऊँगा तो पाँच जोड़ के ही तो लाऊँगा, तो साठ में पाँच जोड़ूँगा पैंसठ, फिर दस वर्ष बाद जाऊँगा तो पैंसठ में दस जोड़ूँगा तो पिचहत्तर। ऐसे पुत्र की आयु को पाँच वर्ष जोड़ के वर्तमान में लाऊँगा पैंतीस, फिर दस वर्ष बाद जाऊँगा तो पैंतालीस हो जाएगी। तो पिचहत्तर और पैंतालीस इनका अनुपात पूछ रहा तो कटा दीजिए, पंद्रह पंजे पिचहत्तर, पंद्रह त्रिका पैंतालीस, पांच अनुपात तीन हो जाएगा। प्रश्न का सही जवाब बी ऑप्शन, बिल्कुल सही ऑप्शन आपका। क्लियर हो गया ना, आसानी से बना लोगे इन प्रश्नों को। अब चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, लक्ष्मी तथा उसकी माता का अनुपात तीन अनुपात ग्यारह है। बहुत अच्छा सवाल है। लक्ष्मी और ये है लक्ष्मी की माता यानी कि मदर, ठीक है। इनकी जो आयु का अनुपात है वो है तीन अनुपात ग्यारह। कब का है ये? प्रेजेंट का।
ठीक है, इनकी आयु का अंतर 24 वर्ष है। इनकी आयु का जो अंतर है वो 24 वर्ष है। तीन वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात क्या होगा? यानी कि वर्तमान से आ जाइए तीन वर्ष बाद। तीन वर्ष बाद यहाँ पे इनकी आयु का अनुपात क्या होगा वो पूछ रहा है। जब आपके पास अंतर है तो आप क्या करोगे? अनुपातों का भी अंतर करोगे। जब योग होता है तो अनुपातों का योग करते हैं और जब अंतर होता है तो अनुपातों का अंतर। तो तीन और ग्यारह का अंतर आठ आ जाएगा। इस अंतर में अनुपात के अंतर से डिवाइड कर दो, आठ त्रिक का चौबीस तीन बार में गया। ठीक है, अब चलो तीन कमल पे तीन से करो, तीन त्रिक का नौ, ठीक है, तीन कमल पे ग्यारह से करो तो तैतीस। तो देखो ये प्रेजेंट में निकल के आ रहा है, नौ और तैतीस प्रेजेंट में, लेकिन हमें प्रेजेंट का नहीं, तीन वर्ष बाद का चाहिए। तो नौ में तीन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा भैया बारह, और तैतीस में तीन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा छत्तीस। इनका हमसे अनुपात पूछा है, अनुपात आप देखो किसी कॉमन संख्या से कट सकती हैं तो हम काट देंगे। देखो बारह एकम बारह, बारह त्रिक का छत्तीस, यानी कि एक अनुपात तीन हो जाएगा। तीन वर्ष के बाद में इनका अनुपात क्या हो जाएगा, एक अनुपात तीन, जो कि हमारे पहले ऑप्शन में दिया गया है। यह हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। क्लियर हो गया ना सभी को? चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आयु संबंधित में यह प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि बहुत कम बच्चे इसे जान पाते हैं। तो आज सभी बच्चे सीखेंगे। राजेश अनिल से उतना ही छोटा है जितना यह प्रशांत से बड़ा है, है ना। देखो जो राजेश है ना, ये अनिल से जितना छोटा है उतना ही प्रशांत से बड़ा है। जैसे मान लीजिए राजेश अनिल से पांच साल छोटा है तो राजेश प्रशांत से पांच साल बड़ा है, तो ये दोनों आपस में क्या होते हैं, बराबर। यानी कि अनिल से राजेश जितना छोटा है उतना ही प्रशांत से ये बड़ा है, ठीक है, बराबर है, प्रशांत से उतना ही बड़ा है, ठीक है। यदि अनिल तथा प्रशांत की आयु का योग 48 वर्ष हो तो राजेश की आयु कितनी है। अब देखना अनिल से कौन छोटा है, राजेश, तो अनिल में से माइनस कर देंगे राजेश को, जो छोटा होता है उसको माइनस कर देते हैं, ठीक है। अब राजेश से छोटा है प्रशांत, तो राजेश में से माइनस कर देंगे प्रशांत को, और ये क्या है, आपस में बराबर है। अब देखना प्रश्न को और अच्छे तरीके से सीखेगा। ये माइनस का आर बराबर के इधर आएगा तो प्लस का आर, एक आर तो पहले से है, एक और आ जाएगा तो टू are हो जाएगा, आर और are to are. ये माइनस का पी इधर आके प्लस का पी, तो ए तो पहले से है और प्लस का पी आ जाएगा, तो टू are की वैल्यू ए और पी हो गया। ए मतलब अनिल, पी मतलब प्रशांत। तो अनिल और प्रशांत, अनिल तथा प्रशांत की आयु का योग 48 वर्ष है। अनिल और प्रशांत की आयु का जो योग है वो 48 वर्ष है, तो मैं यहाँ पे 48 लिख सकता हूं क्योंकि यहाँ पे भी दोनों का योग आ रहा है प्लस में, दोनों का योग 48 लिख सकता हूं। यहां पे टू are, अब टू से 48 कटेगा 24 बार में, तो आर आर मतलब राजेश। राजेश की आयु कितनी है भाई? आर की आयु, राजेश की आयु निकल के आ गई चौबीस बरस है। आप ऐसे प्रश्नों को चुटकियों में उड़ा दोगे, बस एक से दो बार प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, तरीका हम आपको बता रहे हैं, पूरा चैप्टर आज खत्म हो जाएगा। चलिए, अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, समीर पंकज से उतना छोटा है जितना कि वह राजेश से बड़ा है। देखो, ये जो समीर है ना, ये पंकज से उतना छोटा है जितना कि राजेश से बड़ा है। समीर पंकज से जितना छोटा है, उतना ही राजेश से बड़ा है। तो ये दोनों आपस में क्या होते हैं, मैंने बताया बराबर। तो जो छोटा होता है उसे घटा देते हैं, ठीक है? समीर से छोटा राजेश, क्लियर? पंकज से कौन छोटा? समीर जो है पंकज से उतना छोटा है, समीर जो है पंकज से छोटा है, पंकज से छोटा है तो पंकज में से माइनस कर देंगे समीर को, ठीक है? और समीर से छोटा राजेश है तो समीर में से माइनस कर दो राजेश को, ठीक है? यही तो बताया, और ये दोनों आपस में बराबर होते हैं, क्लियर? अब देखना, माइनस का एस इधर आके प्लस का एस, एक एस पहले से है, एक और एस हो जाएगा तो ये टू एस हो जाएगा इधर। माइनस का आर इधर आके प्लस का आर, तो पी है पहले से इधर और प्लस का आर हो जाएगा तो P plus R. P plus R का मतलब पी से पंकज और आर से राजेश, ठीक है, पी से पंकज और आर से राजेश। तो हमको बोला गया है राजेश से बड़ा है यदि समीर की आयु 20 वर्ष है, समीर की आयु 20 वर्ष हो तो ज्ञात कीजिए पंकज और राजेश की आयु का योग। पंकज और राजेश की आयु का योग हमें ज्ञात करना है, ठीक है। चलिए, पंकज प्लस राजेश की आयु का योग ज्ञात करना है, दो गुने समीर, एस फॉर समीर, और समीर की आयु कितनी है हमारे पास 20 वर्ष, तो मैं यहां 20 लिखूंगा। अब दोनों मल्टीप्लाई में है तो दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये पंकज हो गया और ये राजेश हो गया, 20 कल पे दो से करेंगे तो ये 40 हो जाएगा। तो पंकज और राजेश की आयु का जो योग हो जाएगा वो हो जाएगा 40 बरस। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। भाई एक लाइक तो बनता है, इस तरीके से मैं video आपके लिए लेकर के आया हूं, क्या आप एक लाइक भी नहीं करोगे हमारे लिए? भाई एक लाइक और एक शेयर तो बनता है। चैनल पर जितने भी बच्चे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें तुरंत, ताकि आपके एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे से हो पाए। ठीक है दोस्तों, video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।